जर्जीरात नहीं भलब पापड़ी को स्वाधिश्ट बनाए गर्मी से राहत दिलाएं यो ही नहीं मैं रोज पहले केरन का छोड़ धूंगे धूप छाओ दिन रात की परवा किये बिना बढ़ता जाता हूँ सब कहीं उस उंदा अनुभाव को दुनिया तक पहुँचा पाता हूँ यो ही नहीं मैं रजनी कंधा बन जाता हूँ केश किंग आयुरवेदिक देल जो बना है सोला खार्थ आयुरवेदिक तत्वों से रखे मेरे बालो का खयाल और पाल रहें लंबे काले और गहने केश किंग दे खिंग अफ हैरो दादा जी मैं चीत के ही आऊँगी जो नहीं मेटे दीजी क्या बनाओगी चने थांक्यू मैं जीत के दादा जी जीज नहीं था दीजी आप नहीं MDA यही तो है MDA चला मसाले का कमार नमस्कार स्वागत है आप सभी का हमारे खास कारिक्तरम वंदी मात्रम में और मैं हूँ आपके साथ श्रेया पाथक All India Pre Medical Test यानि की AI PMT जामय मीलिया इसलामिया इंजिनरिंग टेस्ट AMU की MBBS परिक्षा ये वो entrance exam है जिनके लिए छातर दिन राग जी तोड़ कर मेहनत करते हैं लेकिन अगर इन परिक्षाओं में नकल या पेपर लीग जैसे मामली सामने आते हैं तो सवाल ना से प्रवेश परिक्षाओं को दोबारा कराने पर खड़ा होता है बलकि CBSC जैसी बड़ी संस्था के सिस्टम पर भी बड़ा सवाल लगता है आज हम वंदे मातरम में इसी पर जर्चा करेंगे और इस खास चर्चा में हमारे साथ कई महमान जुड़ेंगे आईए सभी से मैं आपका परीचे करा देती हूँ हमारे साथ कॉंग्रेस की नेतरी हैं ओनिका महलोतरा जी इसके अलावा शिक्षा विद्ड डीके मिश्रा हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ेंगे और साथ ही हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे रेसिडेंट एडिटर मुकेश कुमार जी सबी से हम बारी बारी से हर एक पहलू हर एक मायने को समझने की कोशिश करेंगे तो चलिए करते हैं अपने खास कारिक्रम वद्ने मात्रम की आप सभी के साथ शुरूआत तो AI PMT समय चार इंटरेंस एक्जैम के परचे लीग होने के बाद सुप्रम कोट ने 17 अगस तक दोबारा परिक्षा कराने का आदेश दिया कोट ने CBSC की याची का पर सुनवाई करते हुए कहा कि 17 अगस तक प्रवेश परिक्षा पूरी करा कर इसका रिजल्ट घोशित कर दिया जाए क्या है पूरा मामला आए आपको दिखाते हैं अपने इस खास रिपोर्ट में सुप्रीम कोट ने दिये नए आदेश 17 अगस्त से पहले परिक्षाई कराए CBSC AI PMT की दुबारा होंगी परिक्षाई साड़े तेरा लाख सपनों का सबाद आखिर किसने किया देश के भविश्य के साथ किलवाद CBSC AI PMT की परिक्षा रद AMU MBBS की परिक्षा रद जामिया मिलिया असलामिया इंजिरिंग परिक्षा रद जी हाँ, ये हकीकत है देश के उन परिविश्य परिक्षाई की जिसके लिए छातर लंबे समय से जी तोड मेहनत कर रहे थे अब तक चार इम्तिहान परिक्षा लीग और नकल खुवासों के बाद रद हो चुकी है दरसल आलम ये हो चुका है कि परिचा लीग माफियों की नजर में परिविश परिक्षा वो धंडा है जिसमें एक ही जटके में करवडों कमाई जा सकते हैं पुलिस की गिरत्म में आये आरोपियों से ये पता चला है कि वे प्रवेश परिक्षा में नकल और परचा लीग जैसे मामले पिछले कई सालों से चला रहे थे वहीं इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने CBSE से कहा है कि वो AIPMT की दुबारा होने वाली परिक्षा 17 अगस्त से पहले करा ले CBSE की याचिका पर सुनवाई करते हुए निचली अदालत में यादेश दिया है आपको बता दे कि सुप्रीम कोर्ट में दी अपनी याचिका में CBSE ने कहा था कि चार हफ्तों में All India Prime Medical Test दुबारा कराना संभव नहीं है CBSE ने इसके लिए कोर्ट से तीन महिने का वक्त मांगा था सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के लिए CBSE की याचिका को मन्जूर कर लिया था और अब 17 अगस्त को AI PMT की प्रवेश परिक्षा को दुवारा कराने के आदेश दिये है Bureau Report, साधना नीूर तो सियासक की बात तो हम रोज वंदे मात्रम में करते हैं लेकिन आज हम चलिए उन छात्रों की बात करते हैं जिनका भविश्य दाओं पर लगा हुआ है क्योंकि एक के बाद एक परिक्षा पेपर लीक होता जा रहा है और छात्रों का भविश्य अंधकार में जा रहा है सबसे पहले शुरुआत में कारेक्रम की करना चाहूंगी शिक्षा वे डी के मिश्रा हमारे साथ जुड़े हुए है मिश्रा जी, यहां सवाल ये खड़ा होता है जो एक के बाद एक मामली देखने को मिल रहे है आकरकार क्या है हमारे देश का एग्जूकेशन सिस्टम नहीं, एग्जूकेशन सिस्टम में तो कोई बुराई नहीं है प्राबलम है हमारे जो परिच्छा अगनाईजेशन का जो अगनाईजेशन करने वाली संस्थाएं है खास तोर पे PMT का जो परिच्छा हुआ है उसके बाद मेरे पास कितने ऐसे चात्रा हैं जो इतने डिपरेशन में चले गए थे और मेडिकल की बात करें तो आप तो को पता होगा मेडिकल लेंटरेंस में बड़ा प्राइवेट कॉलेजेश और गवर्मेंट कॉलेजेश की फ्लीज में जमीन आस्मान का डिफरेंस होता है और बच्चों के पास कोई आप्सन नहीं होता बाइलोजी के जो बच्चे PMT के सैयारी करते हैं वो बच्चे इतना सिरियस होते हैं कि बेचारे दिन रात करके एक एक नमबर के लिए फाइट करते हैं और अगर उन्हें पता चलता है कि कहीं कुछ गरत तरीके अपनाए गए हैं एकजाम में या कहीं कोई पकड़ा गया है तो उनके माइंड में यही डाउट आता है कि जहां पकड़ा गया वहां तो ठीक है हो सकता कुछ ऐसी भी जगे हो जहां बिल्कुल भी कुछ ना पता चला हो और ये चीजे हो गई हो तो बच्चे डिप्रेशन में आ जाते हैं क्योंकि उनको पता है एक एक नंबर से उनकी रैंकिंग काफी पीछे किसक जाती है और रही बात PMT में उसमें सीटे बहुत कम होती है आप सब को पता ओल इंडिया में एस्पिरेंस करीब 5 लाग बैटे थे और 33,000 सीट्स होती है तो एक एक बच्चे का कई साल जुड़ा होता है इन फैक्ट कुछ बच्चे ड्रॉप करते हैं अगले साल भी ड्रॉप करते हैं क्योंकि MBBS के बाद अगला उप्सन ऐसा नहीं होता जहां पर वो जाएं इंजिरिंग में तो अगर IAT नहीं मिला तो NIT चले जाते हैं NIT नहीं मिला तो और कोई गौर्मेंट कॉलेज पर MBBS अगर नहीं मिला तो प्राइबेट कॉलेज इतने महंगे होते हैं काम तोर पे एक आम आदमी तो उसके बारे में सोच भी नहीं सकता तो इसलिए मैं इसको तो बहुत सीरियस इन तरह इंपेक्ट्स अप्राइम बोलूँगा इसको अगर यह हो रहा है जैसी संस्थाएं हैं वो CBC जैसी संस्थाओं के कुछ लोग ऐसे हैं जो इस रैकेट करने वालों के साथ मिल करके जो कोश्चन पेपर है वो लीक करा रहा है क्या होना क्या चाहिए आखिर क्योंकि ये कोई एक दिन दो दिन की बात नहीं वरसों से ऐसा चला आ रहा है लोग गिरफ़तार भी होते हैं सजाब भी होती है कुछ छूट भी जाते हैं लेकि ये सिलसला नहीं रुकता एक के बाद एक चेहरे जो है नए चेहरे सामने आते जाते है नहीं इसके लिए सिस्टम CBC जैसी संस्थाओं को हमें बताने के कोई जुरत नहीं होनी चाहिए UPSC और UPSC दोनों के पत्र लीक हो चुके हैं पिछले ही साल लीक हुए थे इसलिए मैं पूछ रहा है कोई भी संस्थाओं सायद ऐसी नहीं है जो फूल पूरूफ हो जिनके पेपर लीक नहीं हुए हो भारत में लीक करने का जो फार्मूला है वो लगता है वो फूल इच्छा कि आपने बात करी पिछले साल उसके भी जो प्रिल्मिनरी टेस्ट के एक्जाम्ट है उसके पेपर लीक हो गये थे नहीं बात आप एकदम सही कह रहे हैं यहाँ पे अगर कुछ चीज़े जैसे मैं एक सुजार दूंगा अगर हलाकि CBSE को अपना मानना है All India आजकल एक्जाम्स कम्पूटराइज होने लगे हैं वहाँ पे काफी हद तक काबू पा लिया गा इन चीज़ों से जैसे कि आप J.E.M.E.N. की बात करें डिफरेंट डिफरेंट पेपर से एक एक जैम के पैटरन को या घरती को कैसे हम चेक करें लेकिन अगर इमिलर उसको घर दिया जासके लेवल को फिलाल जो परिक्षा लीक हुई है जिसको रद किया गया है सुप्रिम कोट की तरफ से वो AI PMT की परिक्षा है इसके लावा भी दूसरी परिक्षाओं को रद किया गया है इसलिए आज हम यही मुद्दा भी उठाया है ओनिका मलोतरा जी भी लगातार हमारे साथ बनी हुई है ओनिका जी पूरे साल छात्र तयारी करते हैं इसके लिए दिन रात एक कर देते हैं लेकिन जब अगली सुभा हमारे और आपके बच्चे परिक्षा देने के लिए जाते हैं तो इस तरह के मुन्ना भाई उनकी साल भर के मेनद पर पानी फिर देते हैं श्रीन जी ठीक कह रही हैं अपके पैनलिस ने ठीक कहा कि एड़ूटियों सिस्टम में कोई कामी नहीं है कामी है अपनी मॉरालिटी पे अपनी कॉंशेस पे लिए किस तरह से हम अपनी कॉंशेस अलाओ करते हैं कि इस चीजों को होने दें लिए कि अल्टिमेटली बच्चों का फूचर है और हम सब कहते हैं कि देश का फूचर बच्चे है तो अगर वो बच्चे ही गलत रासे में जाएंगे तो यह जायरी सी बात है उसके लिए बकायदा एक फीस भी ली जाती चाहिए उसे रेजिस्ट्रेशन के नाम पर बोले तो क्या CBST के यहां पर जवाब दे ही नहीं बनती है अगर कोई भी परिक्षार लीक होता है जो उनका पैनल है जो एदूके अफ़ार कारेवाई नहीं होनी चाहिए उनके उपर उनकोर में बेक्तनी होता से है पिल्कुल मेरा final concluding statement नहीं होना था कि stringent punishment होनी चाहिए देखिए मैं 10th or 12th examination ये बात कर सकती हूँ जो की school में मेरे school में होते है CBSE का बहुती foolproof तरीका है उसमें कोई कभी भी खामिया नहीं दिखाएगी Lexity दिखाएगी नहीं दिखाएगी checks and balances होते हैं बहुत बारी किसे question में बनते हैं और लग-लग set होते हैं कौन से set कहां जाएंगे किसी को नहीं पता होता है तो शायद जो medical cancer exam होती है वो उसको और seriously अगर ले manpower कि इनकी बहुत कमी रहती में देखती है CBSE में इन चीजहों में अगर वो अप्डेड कर ले मुझे लगता नहीं कि CBSE में काम्याब ने उपाएगी विल्कुल काम्याब होगी CBSE ने बहुत बढ़िया विल्कुल ओनिका जी सरकार चाहे Congress की हो चाहे BJP की हो मैं किसी सरकार या किसी राजनेतिक पार्टी से मसले को नहीं जोड़ना चाहूँगा क्योंकि सभी पार्टियों के कारिकाल में इस तरीके के लिकेज हुए है जो प्रश्ण पत्र है वो बाहर आए है मेरा एक सुझाव है कि आप लोगों से राई लेना चाहूँगा इस पर कि क्या आउट्सोर्स नहीं किया दा सकता है इस सिस्टम को जो एक्जामनेसन हम लोग लेते हैं जो सीबीएसी लेती है चाहे यूवीपीएसी लेती है चाहे जो दूसरे जो संस्था है जो एक्जामनेती है अगर हम इसे आउट्सोर्स करने की बात करें तो क्या आउट्सोर्स करके हम इस लीकेज को रोक सकते है क्या कारगर हो सकता है इसके बारे में क्या कहना है आपका ने बिद्कुल बिद्कुल नहीं देखिए साइंटिटी क्या है कौन सी ऐसी संस्का जो इस एक्ग्राइशन में आइजी इसको उसके क्या मानगा है उसे कितना एक्ष्वियर्ज रहा है तो यह चीज़ें आउंसर्स करना तो I don't think it is very practical ज्यादा मिनत नहीं करनी है इसमें C.B.S.D. कराती आए है C.B.S.D. को स्ट्रिंजिन होना है पूर्टू तदी के अपनाने हैं चेक्सें बालेंसर रहे हैं तो बिल्कुल एक पैनी निगाह रखने की जरूत है और यही बात ओने का मलोतरा जी भी कह रही है लेकिन फिलाल हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुके है फोल लाइन पर स्वागत है आपका वदले मात्रम में क्या कहना चाहते हैं देखे मैं तो नाम राम से लावान है और मैं बचना से बोल रहा हूँ यह जो चाहिए इतने भी पैपर लीक होएं साथ एंड़ी बीएस के होएं साथ यूनिवर्स्टी तर के होएं साथ कॉलेज तर के होएं तो इन सब में कही न कहीं जो प्रिशासने को पी अंदर कि उन सब की मिली लगत होती है जिसके चलते हैं जो नकाबिल खापरें वो कही न कहीं आपीं से इस पाशाविच के रहे हैं तो यहां एक एहम सवाल जो मैं सबी से पूछना चाहूंगी शुरूआतन रुकेश ये आपसे करूंगी अब भले ही सुप्रेम कोट नहीं कह दिया है कि परिक्षा के लिए कुछ टाइम दिया जाए या फिर सीबियसी भी कह रहा है कि हमें थोड़ा टाइम और चाहिए परिक्षा को री कंड़क्ट कराने के लिए लेकिन सवाल यहां पर ये खड़ा होता है कि चात्रों के मन में ये विश्वास ये भरोसा कैसे दिलाया जाए क्योंकि इतनी बड़ी बड़ी परिक्षा अगर हम बात करते हैं PMT परिक्षाओं की अगर हम जामे अमिले जिससे इंस्टूशन की बात करते हैं चात्रों का मनोबल भी तूटता है जिन परिक्षाओं के लिए जिन अब उनके एस्पिरेट जो उनके कॉलेजिस होते हैं उसमें एडमिशन के लिए वो दिन रात में नद करते हैं चातर के साथ जो अभीभावक होते हैं, अभीभावक का मुनुबल भी तूटता है, जो कितने चातर तो आत्मत्याई तक कर लेते हैं, जो सफल नहीं हो पाते हैं, जिन्होंने पूरी मेहनत से परिक्षा दी है और पेपर लीक हो जाने के कारण उनका रद कर दिया जाता है, ज जो जैन्यविन बच्चे हैं, उन्होंने सुसाइट तक कमिट किया, ऐसी कबरे भी आई हैं, तो इससे केवल चातरी निवल की अभीभावक जो है, वो भी बराबर परिशान हैं, और इसको जो विश्वास जागाने के लिए और इस संस्था पर विश्वास हो, और चातर और अभी बावक दोनों विश्वास कर सकें, उसके लिए तो सीबियसी को ही कदम उठाना परेगा, या जो संस्थाए जो एक्जाम कंड़क्ट कराती हैं, उन्हों जिम्मेदार हैं, और उन्हीं को ये कदम उठाना होगा, उन्हीं, बिल्कुल तो यहाँ पर यही सवाल खड़ लेकिन उससे पहले मैं धीके मिश्वास साहब का जवाब लेना चाहूंगी इस पर, मिश्वाजी मैं ये पूछ रही थी, कि आकरकार चात्रों में कैसे विश्वास दिलाया जाए, कि जिस परिक्षा के लिए वो मेहनत कर रहे हैं, वो मेहनत का उन्हें सिला मिलेगा, इसका में बच्चों को बिस्वास में ले सकते हैं, बहुत सारे तरीके हैं, वो तो CVSG, सिछावित लोगों का संगटन है, मालब वहां पर ऐसे लोग लिए जाते हैं, जो पूरे इंडिया को पूरा एक बोड चलाते हैं, जैई मीन जैसे एक्जाम करवाते हैं, और भी वेरियस ए तो फेल हो गया, अभी जो हमने देखा है जो रेक्ट का खुलासा हुआ है, इसमें तो बकायदा एक कोडिंग लेंग्विज रखी गई कि अगर आपका A है, B है, C है, D है, तो ये सेट वाला तो आप सिस्टम ही ख़तम हो गया, जो एंसर की है वो सेट वाइस लिक हुए थे, जी, ओनिका जी आप हमारे साथ बने रहेगा, हमारे साथ गितांजली कुमार, पूर्व चांसला, स्वागत है गितांजली आपका वंदे मात्रम में, सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी, अब आप छात्रों में कैसे विश्वास पैदा करेंगे अपनी सीवेसी है, सीवेसी एक्जाइम कंड़क्ट कराती है, मैं सीवेसी के हेलप लाइन काउंटलर हूँ, अगर कहीं पर पर्चा लीक होता है किसी बज़ा से, उसमें बहुत सारे लोग इंवर्ड हो सकते हैं, संस्ता अपना काम सही तरीके से कर दिये, लेकिन संस्ता के काम को ए साया, जरूर है, लेकिन संस्ता के प्रती नहीं, संस्ता तो फिर अपना कारिया सही तरीके से करने के लिए तत्वर है, और करेंगी, गितांश्री जी क्या सीवेसी के अफसरों पर एक जिम्मेदारी उनकी तहनी होने जवाब दे ही उनकी तहनी होनी चाहिए, इंक्वारी उ सिस्टम है, सिस्टम ओपरेशनल होता है बहुत सारे लोगों की कॉंटिब्यूशन से, सिस्टम में कहीं पे कोई गड़बढ आती है, तो उसका विशलेशन करना बहुत जरूरी है, और सिस्टम को सही करके आगे बढ़ना बहुत जरूरी है, अगर हम जिम्मेदारी सेट कर भी लेंगे, ठीक है, वो होनी भी चाहिए, होगी भी, लेकिन जो समय निकल गया है, जो यादना झेल रहे हैं, उसकी भर पाई तो उससे कभी भी नहीं होगी ना, जी, तो हमें तो आगे के लिए बच्चों का अविश्वास ना बढ़े, बच्चे अपनी तैयारी ठीक तर और इसे के साथ हम चर्चा को भी आगे बढ़ाएंगे, ओनिका जी का मेरूप करना चाहूंगी, ओनिका जी इस बात के क्या गिरेंटी है, कि अगर चार हफ्तों बाद या चार महीने बाद भी मान लीजे, AI PMT की परिक्षा होती है, तो वो फुल प्रूफ होगी? बिल्कुल ठीक कह रही है, यह ही है पॉइंट, जी कितांजिली ने कहां कि संस्ता को पना काम कर रही है, लेकिन उनके नीचे बहुत से पहलू होते हैं, जैसे किसी स्कूल को लिया होनी है, कॉलेज को लिया जहां पर exam conduct होगी, लेकिन देखें, जिम्मेवारी CBC को उठाने ह आपको लेनी पड़ेगा, आपको लेनी पड़ेगा, इन चीजों के लिए, यह कोई अंसर नहीं हुआ कि बहुत से परत होती है, जैसे कि मैंने कहा ही रखने पड़ेगा, या तो आप हाथ कर दें कि आम नहीं कर सकते हैं, लेकिन आपी काम कर रहे हैं, अभी तक अच्छा कर करते हैं, तो इसे आपको और इंप्रवाइज करना है, अगर स्टाफ की कामी है, आपको पर चेर्मेंट को स्टाफ को बढ़ाना पड़ेगा, कोई भी मेंचे तब आप ही को उठाने पड़ेंगे, जाकि लोग आपका विश्वास दुबारा से जीत पाएं कि नहीं, एक ऐस कि CBSE संस्था को आप सीधे तोर पे कट घरे में नहीं ख़ड़ा कर सकते हैं, यह जो लीक जो होता है, पेपर जो लीक जो बाहर आ जाते हैं, उसे बहुत सारे स्टेप बाईस होता है, अब CBSE ने एक्जाम का जो कोश्टन है, वो कोश्टन सेट कराया, फिर वो कोश्टन प् अब तक जो मामले सामने आया हैं, उसमें जायतर मामले वैसे हैं, जो बैंक में रखे हुए थे, जो पेपर बैंक से लीक हुए थे, तो CBSE सीधे तोर पे भले ही इसमें नहीं हो, लेकिन जो दूसरे एजेंसियां, जो इसमें कहीं न कहीं किसी न किसी तरीके से एक्जाम कराने में शामिल होती हैं उनका भी दोश माना गया है लेकिन जो रिसेंट मामला जो आया है भी उसमें कहीं ने कहीं सीबियसी के अधिकारियों या सीबियसी के कर्मचायाम मैं तो यह कहूंगा अधिकारी की बात नहीं करें जो बड़े अधिकार जो छोटे लेबल के कर्मचा के तो स्कूल के जर्ये भी जो है इस तरीके की बात होती है आदा घंटा देस्मेट पहले स्कूल से भी जो है पेपर लीक होते हैं तो क्या आप लोग वो स्कूल चलाते हैं या आप के हैं अगर सेंटर होता होगा तो क्या इस तरीके का इत्जाम कुछ आप आपकी तरफ से किय जाता है या जो अस्थानिय प्रशासान है उसके साथ मिल के कुछ ऐसा किया जाता है कि लिकेज नहीं हो इसकी संभावना कम से कम हो इसको रोका जा से कि इसके लिए क्या कुछ प्रिवेंटिव स्टेफ्स आप लग उठाते हैं हा फिलको बहुत से प्रेवेंटिव स्टेप्स हैं। पुलिस को जानकाई चीन हम परते हैं कि ग्जामिनेशनषी मिल्सकी बहुत स्टूंग करनी पड़ती है। जहाँ करें twistsGot में ही घर पर होती है। जैसके है आभ एकि पैमलेस में कहां किDigiz concerns शैके अरह hypothesis कि अरह हूंाज हो और जसमीं पहले बंद हो जाता है। यह डिस्टार्टी सेंटर्स को बहुत आती है। फुलेंगी बहुत कोप्रेट करती है। लेकिन जब क्वेश्चिन पेपर कुलता रहें। उसमें बहुत पर जिम्यवाली स्कूल की प्रिंटिपल की सेंटर्स प्रिंटिपल की और जो फ्लाइंग स्कूल की होती है। इसके प्रिंटिपल की बहुत देते हैं। अब आपकी मॉरल खुद की कॉंशेस हैं कि आप उसको बच्चों का बवेश्य को दर्गरा करके उसको लीड करें या सिंसरी काम करें। इसके प्रिंटिपल की भी और जहां संसरी काम करें। तो कुछ दिम्मारी हमें भी लेनी पड़ेगी। कि ज़्पास हमें नंबर दें लेगे का मामला है। हमें अडमिशन हरात में तो हम उसका शॉटकत अपनाएं। यही एक सवाल खड़ा होता है कि आजकल परचा खरीदने वालों को दिक्कत नहीं होती, वो चाहते है कि उन्हें परचा इसली अवेलिबल हो जाए और शाद इसी वज़े से यह जो एक रैकेट है, यह इतना दा फल फूल रहा है आए जो बच्चे इसमें सबसे अरफ सफर हुए हैं, उनका क्या कुछ कहना है, वो हम आपको सुनवाते हैं मतलब देखो, पहले तो जिन्होंने हार्ड वर्क करा है, उन्होंने टेस्ट दे रखा है बाकी यह कैंसल जो हुआ है, उनके लिए डिसट वांटे जा, जिन्होंने श्ट चोड़ रखी है क्योंकि उन्हें पता उनका रेस्टो क्लियर हो जाना है, तो फिर उनके लिए बहुत बड़ी डिसट वांटे जाए हमें बहुत बुरा लग रहा है यह सुनकर, हम भी इससे बहुत डिस्करेज होते हैं तो हम अगले अपने अगले पीमटी त्यारी करने के लिए आएं इतने दूर से तो हम भी अगले साल अपियर को होना है, तो हम भी डरते हैं, यह दूबारा से नहों जाए मेरे को लगता है, बिल्कुल साही डिसिजन लिया है, क्योंकि जो बच्चों की सिलेक्शन होनी होगी, वो तो महिने मेरी विजन कर लेंगे और जिन्होंने नहीं होना होगा, जिन्होंने दो साल भी भी कुछ नहीं किया, वो एक मीने में भी कुछ नहीं कर पाएंगे, मेरे को यह लगता है और अगर यह कैंसल ना होता, तो जो कीली होई थी, जो अंडिसर्विंग बच्चे थे, उनको सीट मिल जाती और जो डिसर्विंग बच्चे थे, उनको नहीं मिल ली थी तो मुझे लगता है, जो बच्चो ने पढ़ाई कियोगी पिछर्वी दो सालों में, ओर तो बहुत खुश होंगे और जुन्ने को यह कि दोर है कि जड़ना अच्छा जाना था उस बारी लिए उसितनी के इसे नहिवान की नेहा है पॉइंट भी है कि हाब उनको फिर से पर देना पड़ेगा और किसी जीज की शॉर्टी नहीं रहती तो बस कि आप दोबारा परिचा कराएं हम लोग इलाबाद में एक दिन सीजी कारयाले का घिराव किये थे यहां पे हम लोगों को कहा गया था कि आप लोगों की बात हम दिली तक पहुंचाएंगे और प्रयास करेंगे कि प्रयास करेंगे तो हम सुप्रिम कोर्ट का बहुत बहुत आ लेकिन सी बोर्ड ने मान नहीं रहा था तो चार तारी को हर मीडिया में हर्यार होता कुलिस ने पकड़ा भी था तो पकरने के बाउजी भी लोग कुछ कर नहीं रहते हैं तो काफी जगत इलहावाद बना रहा है तो कानपूर, लखनव, दिल्ली, पतना हर जब सावाज उठाएगी तब भी नहीं किया गया तो हम लोग इलेक्ट्रोनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया जो है सुप्रीम कोर् तो चर्चा को आगे बढ़ाएंगे डिके मिश्रा जी के साथ, मिश्रा जी करपना कीजिए कि सारे 6 लाख बच्चे पढ़ाई करते हैं, परिक्षा देते हैं, उसके बाद परिक्षा रद होती है, तो ये सिती है हमारे देश की, लेकिन ये पूरा प्रोसिजर है, अगर इस बिल्कुल, अभी मैं स्वाते सुन दहाता सबकी, मेरा परस्नल भी हुआ है, इसमें सीवियसी सबसे ज़्यादा दोसी है, हम संस्ता को दोसी बोलना पड़ेगा हमें, ऐसा नहीं है कि संस्ता का, अगर है, मान लीजे मैं किसी अर्गनाइजेशन का हेड हूँ, और मेरे हमारे साथ आर्टी मेरा जुड़ चुकी है, स्वागत है आर्टी जी आपका बंदे मात्रम में, ये जो AI PMT के अलावा भी दूसरी परिक्षा और को पेपर रद किये गए हैं, परिक्षा रद की गए हैं सुप्रेम कोर्ट की तरफ से, इस पर आप क्या केना चाहेंगे, कौ हैं, चाहें टीचर्ज मिले हुएं, बाहर के इंस्टिटूशन हैं, जो नकल करवाते हैं, जो पेपर लीग करते हैं, ये खोखला कर रहे हैं हमारी जड़ों को, जी और मुझे ऐसा लगता है कि इसका एक बड़ा कठोर इसमें दंड होना चाहिए, मुझे सुप्रीम कोर्ट ने जो किया है, बिलकुल हमारे सर्मने नाई विवस्था पे हमारा पूरा विश्वास है, उन्होंने हर पहलू को देखके, और बच्चों के साथ, किसी भी बच्चे के साथ अन्याय नहों, उसको देखके रद किया है, कि जिससे पूरी तरहें से ठीक तरीके से परिक्षा दुबारा से हो सके, आरती जी क्या आपको लगता है, जो मौजूदा कानून है अभी इस तरीके के मामले को रोकने के लिए, अधिक सदिक जो लोग पकड़ में आता है, जो पुलिस इन्हें गिरफतार करती है, साथ से दस साल की मैक्सिमम सजा है, लेकिन वो सजा भी एवि पर जिस बच्चे या पेरिंस जो खरीद रहें अपने बच्चों के लिए, तो कौन आके जल्दी बोलेगा, और पुलिस की नेक्सिस के बिना तो ये हो ही नहीं सकता, बिलकुल, और उत्तर बर्देश में तो वैसे भी दुर्भागे पूर्ण है, कि लॉयल ओर्डर अब शहर में किसी भी राज्य में कर सकता है, अर्दी जी लेकिन यहां उत्तर बर्देश की बात तो करी नहीं सकते, लेकिन यो खुलासा होगा, भले ही उत्तर बर्देश से भी तार जुड़े हुए हो, लेकिन यहां तो राजधारे दिल्ली से 50 किलोमेटर की दूरी पर हर याना का जिला आता है, वहां पसे पूरा यह ओपरेट हो रहा था यह रैकिट, नहीं नहीं बिलकुल बिलकुल और दिल्ली में भी ओपरेट हो रहा था, अभी पीछे में एक चैनल पे थी, तो दिल्ली में भी बहुत ही अनफॉर्चुनेट लगा और चौकाने वाला लगा कि हमारे साउथ एक्सेंशन में ही कहीं पे, साउथ दिल्ली में, गाजियाबाद में, और दिल्ली में और भी साथा ट्लेसिस होंगी, जहां पे नकली डिगरियों का कारोबार चल रहा था, जी, तो इस तरीका तो सिस्टम को बहुत खराब कर देने वाला है, मुझे लगता ह मिनिस्ट्री ने पास कर दिया है, और अभी कैबिनेट की एप्रूवल के लिए वो वेट कर रहा है, जी, आरती जी, एक और सवाल यहां खड़ा होता है, जिस पर मैं आपकी राय लेना चाहूंगी, ये कोई पहली बार नहीं है, जब किसी परिक्षा का पेपर लीक हुआ हो इससे पहले भी परिक्षा की पेपर लीक होते आए हैं, लेकिन जो विडबना है वो ये है कि छोटे सर के जो लोग होते हैं, उनी तक उनको पकर करके, उनको गिरफतार, उनको जेल में डाल करें, पुरा मामला खत्म हो जाता है, ये जो उपर, जो मास्टर माइन होते हैं, तक नहीं पहुच पाते हैं, तो क्या इसकी वज़ए, क्या एक पॉलिटिकल सरक्षन होता है उन लोगों को जिसकी विज़े से जो बड़ी मचली हैं, उन तक नहीं पहुच पाते हैं? नहीं, जरूर इसमें ये जाच का विशे है, पॉलिटिकल सरक्षन है, या आँखों में धूल जोंकते हैं, और या फिर मॉरल्स और वेल्यू इतने खतम हो चुके हैं, पैसे की वेल्यू इतनी ज़दा हो गई है, कि हर आदमी पैसे के सामने किसी और चीज़ को देखना ही नहीं चाता, और उसके साथी साथ पुलिस का मेक्सेस हो सकता है, कहीं कहीं पे पॉलिटिकल संग्रेक्षन भी हो, तो ये साथ तो जाच के विशे हैं, जी, आर्टी जी आप हमारे साथ बने रहेगा, हमारे साथ ओनिका मलोतरा भी जुड़ी हुई है कॉंग्रेस से, ओनिका मुझे नहीं रखता कि पॉलिटिकल होगा इतना जितना कि जो helping agencies हैं, जी आर्टी जी ने कहा कि पुलिस के हो सकती हैं, जो संसाए हैं, जो प्रिंसिपल्स हैं, जो पॉलिजेज हैं, जो जादा इसमें कहीं कि लिंक हैं, और एक गिरो है जो इनको influence करता रहे, वो ज्यादा तो पॉलिस को बहुत जरूरी है कि इस पे crackdown करना, पॉलिस सक्त होगी, कारवाई होगी, तो यह कहीं ना कहीं बंद होना शुरू होगा, जो लॉस्त नहीं है इस पे, तो easily आप निकल सकते हैं, आप maximum, आपकी अगर punishment होती है, तो आप डिजबार हो जाते हैं, आप allowed नहीं हो पॉलिस काईम आ गया है कि इसको हम बच्चों का भविष्य को लाइटी में आ ले, हम रप्रिजेंट कर रहे हैं वर्लवाइट, हम कंपीट करते हैं, हमारे चार्च विधारती भार जाके कंपीट करते हैं, तो इस तरह कि अगर हम qualification से भार निकलेंगे, तो कहीं ना की जात ह अनिका जी और आर्थी जी मैं आप दोनों को बताना चाहूंगा, जो स्रेयर है जो सवाल किया कि पॉलिटिकल संडेक्शन मिलता है कि नहीं, मैं एक उधारत देना चाहूंगा, रंजीत डौन, जो की पात साल पहले, छे साल पहले आपको याद होगा, बिहार में, मेडिकल जिस तरीके से लीक किया जाता था, सिबी एसी के पेपर को, और उसके जरिये से बहुत सारे डौक्टर, अब वो हलाकी रंजीत डौन अभी जेल में है, और उसके नेकसस से जितने लोग डौक्टर बनें, उसकी भी जाच चल रही है, और ऐसा अनुमान है कि करीब अभी वर जाच चल रही है, लेकिन ये जाच जो है लगातार चल रही है, डौन पकड़ा गया था, उन्होंने खुद इस बात को माना था रजीत डॉल ने कि पिछले 10 साल से हम ये काम कर रहे थे तो 10 साल के दौरान उन्होंने किन-किन लोगों को पैसे ले करके डॉक्टर बना दिये और वो कौन-कौन डॉक्टर है जो अभी हमारे आपके बीच में है और इलाज हमारा और आपका इलाज भी कर रहे हैं किसी ने किसी जगह पे वो पोस्टेड भी है यह तो बहुत शेम्फुल है यही तो मैं कहने चारी हूँ आपको स्कूल की बाउंटरी नहीं है, स्कूल में प्रोविजन नहीं है, हमाँ एग्जामिनेशन हो रहा है तो यह तो बहुत इंपॉर्टन है कि एडुकिशन मिनिस्टर परिटल स्केट का इस चीश को देखे सेंटर्स की निख्रामियों बहुत दूरी है, यह तो रैकेट चलाने वाले होते हैं, यह लंबे समय तक तभी चल पाते हैं, जब इन्हें राजनितिक संडक्शन होता है जी, फिलाल मैं सबीक से लास्ट कमेंट लेना चाहूंगी, मुकेश जी मैं आपको शुरुआत करूँगी अगर मैं ये कहें कि अज़से हम बात चीश करें कि आखरकार कैसे हम PMT परिक्शाओं में फर्जिवारे को रोक सकते हैं तो क्या इसका एक सुझाव कोट ऑब्जरवर लगा कर नहीं हो सकता है अगर हम हर एक सेंटर पर कोट ऑब्जरवर लगा दें या जो सब्वेदर शिल सेंटर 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 वहां पर ऐसी वेवस्था कर दें तो क्या इसको रोका जा सकता है लेकिन जहां पर आप जिसे अभी जो लीक हुआ है इसमें की लीक हो गया है हर एक सेट का की लीक हो गया और लीक जो है पहले से लोगों को पता है जो उसमें एपियर हो रहे हैं तो वो याद करके अकड चले जा रहे हैं की को तो आप उसको किसी भी अस्तर पर रोक नहीं सकते हैं क्योंकि उन्हें एंसर पहले से पता है वो जा करके देखेंगा तो देखने के बाद उन्हें एक अंदाजा लग जाता है कि कौन सा एंसार वो देज एक्जाम देखर करके चले आते हैं मुकेश जी मैं आपको रोकना चाहूंगी आपको भी जानकर हैरानी होगी कि जो हर्यारा से पूरा ये रैकेट आपरेट हो रहा था वहाँ पर सिर्फ 15 मिनट ऐसे होते थे जो एक्सपर्ट होते हैं वो पंदा मिनट में सॉल्व कर देते थे और वहाँ एक कोडिंग लैंवेज होते थे उनसे पूछते थे कि आपके पास कौन सा सेट है फिर वो बताते थे बीस मिनट में पूरा पोश्चन पेपर सॉल्व के न अना कि वो रजी डॉक्टर गयां के थे और आइंस में काम भी करते थे और वो बकायदा एक एक्साम को करने के लिए आदे घंटे का पिपर लीकरने के लेए 10 लाग पर पिया लेते थे थे तो ऐसे पूरा ये फरजीवारा जो है यो एक्सपर्ट ऐसे होते हैं और एक्साम अर दिल्ली जो हो रहा है और एंसर जो है वो राजस्थान में तयार हो रहा है तो बहुत सकते हैं और ट्रय जो होता जो ही जो जो प्लिगा तो लगतार हमारे साथ पैनलिस्ट जुड़े हुए हैं, मिश्रा जी आपके पास मैं आना चाहूंगी अमोमन ये देखा जाता है कि जो रैकेट चलाता है और दूसरे जो उनके सूडेंट होते हैं उनके रैकेट से पास आउठ हुए होते हैं, वो उनी को बच्चों के बीच भेजते हैं वो बच्चों को ये बताते हैं कि देखिए, आज मैं बिना कुछ मेनत किये हुए यहां पर आया हूँ खुद एक organization चलाता हूँ, मेरे पास बच्चे पढ़ते हैं तो कई parents आके मुझसे पूछते हैं, सर आपका तो कुछ जुगाड होगा और देख लीजिए अगर कुछ हो सकता हो क्योंकि उन्हें एक difference दिखता है, उन्हें आल इंडिया प्री मेडिकल से अगर वो अपने बच्चे को भेजते हैं तो उनको साल बर में 10 अजार से 20 अजार की फीस पढ़ती है प्राइबिट कॉलेजिज एक साल की 8-8 लाग फीस लेते हैं और उसमें डोनेशन्स आजकल चलते हैं 30-35-35 लाग तो उन्हें लगता है अगर 10-20 लाग में उनका जुगाड हो जाता है काम और उन्हें एक गौर्मेंट सीट मिल जाती है तो इसे लोग बेसिकली मैं कहूंगा पैरेंस लोग इंवाल हो रहे हैं आजकल पैरेंस चाते हैं 10-20 लाग 5 लाग दिने में अगर हमारा बच्चा डॉक्टर बन जा रहा है तो कोई पॉलम नहीं है इसमें तो मुझे लग रहा वहाँ एक माइंसेट की प्रॉलम है पैरेंस अपने बच्चे को जज़ नहीं करते हैं वो यह सोचते हैं कि कुछ ऐसे जुगाड करने से क्योंकि वो नियूस पेपर पढ़ते हैं हर साल रेखते हैं उन्हें लगता हो सकता अगर हो जाए तो एकाथ 2-5 लाग देने में कोई बुरा ही नहीं है जी ओनिका जी मैंने भी यह शुरुआत में यही कहा था जी करेबिए, लेकिन बनाई नहीं अगर सीज बठ जाती है साइसी बात है, मेरी भी ऑए और आपके बच्चे बहुंते हैं और बहुत काद़ द्रयूस दो बहुते हैं लेकिन सीज में उता होती हैं तो जो लोग नहीं पहुंकते हो शॉट कर जून से इस चीज का आपको निवारान करना पड़ेगा सिर्फ ये कहना किया morally upright रहें checks and balances रखे government को भी देखना है कि accountability या इस चाहिते संसा है और बनाए जो procedures हो जो government run हो जिसमे कम खर्चे में अच्छी ताहं के बच्छा अपनी degree हासिल करते जी तो हम शिक्षा में आधुनी करन की बात करते हैं उसको मौडरनाइज करने की बात करते हैं लेकिन जब मौडरनाइजेशन इस रूप में निकल कर सामने आता है तो हम सभी को हैरानी होती है जिस तरह का रैकिट का भंडा पाउड हुआ है तो आज हमारा मकसद यही था कि हम उन बच्चे जो की निराश हो रहे हैं पूरा वाक्या देखने के बाद में उन्हें निराश होने की जरूरत नहीं है अगर वो मेरत करें तो दूसरी बार भी अटेम्ट देकर वो फिर से अपना पेपर कौलिफाई कर सकते हैं और जो उनका स आर्टी मेरा जूड़ी थी उनका भी मैं शुक्रिया करना चाहूंगी साथी साथ मुकेश जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया तो इसी के साथ हमारे खास कारिक्रम वद्रेमात्रम में फिलाल के लिए बस इतना ही छोड़े जाते हैं आपको पब्लिक पंच के साथ नम आपको कमुलिच के बात सुनकर चीनी वेटर इधर उधर देखने लगा एक चीनी वेटर ने हिमत करकी पूशा सर चावमिन का गोभी और शिमला मिर्ट से क्या ले ना देना। वेटर की बाद सुनकर मोधी ने जहलाते हुए प्लेट पठगती। बाद में मोधी को चावमिन में थोड़ी शक्कर डालकर परोसी गए। फिर उन्होंने उसे बड़े शौक से खाया और चीनी वेटरों ने र वर्ड छिडा हुआ था। एक दिन मोधी ने इस वर्ड को खत्व करने का सोचा। उन्होंने आडवानी को पत्र लिखा। विपश्यना से शांती आती है। मोधी की इस पत्र से नाराज आडवानी जी ने पलटकर मोधी को लिखा। ओ हेलो अब कित्ती और शांती चाहिए ह और शांती